गर तालो ना पूबला रोशी एलो गर तालो ना पूबला रोशी एलो जिमी बलो ना पीजरी बेलो और हां मित्रो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी के चिन्न को इस पर्श करें ताकि नए प्रस्ततियों के प्रसाराण की जैनकारी आप तक अविलम में पहुंचती रहे तो आज हम जिस होमस्टे में रुके हुए है उसके सामने एक लोकेशन की पढ़ती है आउट्डोर तो यहां हम मटन कुक करने वाले हैं और यह जो मटन हम बना रहे हैं यहां का एक ट्रडिशनल कुक्वेर होता है बरतन होता है बनाने का जिसे बोलते हैं भड्डू और यह ब्रॉंज यानि कांसे का बना हुए बरतन है और बहुत भारी होता है तो भारी होने के वज़े से जो गरम होने में समय लगता है लेकि एक बार गरम होने के बाद धीमी आज पर इसमें चीज़ें पकाई जाती है खास तोर पर इसमें आप जैसे डाले हो गई दो देर में पकने वाली डाले हैं जैसे कि गहत की दाल या जैसे कि भट की दाल और राजमा हो गया इस तरह की चीजों के लिए बहुत ही अच्छा यहां से हमें जाना था बहुत ही अच्छा यह परतन होता है और स्वास्तलाब तो इसके बहुत अच्छे हैं ही तो इन स्वास्तलाबों को ध्यान में रखते हु यहां पर आपके हमाचल प्रदेश में और उत्राखंड के कुछ छेत्रों में पुरानी परंपरा के अनुसार ये पहले के चलिए बरतन है इनको यूज की जाता रहा है तो आज हम भड्डू में माटन पकाएंगे और आनन दिलेंगे इसका और जैसे जहां जहां छेत्र बदलता है तो वहां के मांस में इक अलग तरेकर स्वाव दाता है क्योंकि वहां के पशु फिर जो चारा खाते हैं उनमें कई बार जली बूटियां भी शामिल हो जाती है तो फिर ऐसे यह देखे दिलीब जी हमारी हमारी जो होस्ट हैं दिलीब जी हमारी मदद कर रहे हैं चूला जलाने में और हम यहां जा रहे हैं इसके बाद मैं इनके आपको प्रोपर्टी भी दिखाऊंगा जो कि बहुत अच्छी इनकी प्रोपर्टी है यहां से यह देखे सामने बिल्डिग जो है यह दिलिप की प्रोपेर्टि है इसके अंदर कभी मिन गिलिम्स आपको दूँगा यह देखिके सामने इनकी प्रोपरटि है प्रोपरटि को सामने हम यहाँ पर पहाडी पर चला कर आये हुएloratar इस डिश का आनन्द लेंगे बिसको कुप करेंगे और मेरे लिए पहला एक्सपिरियंस है तो कि भड्डू में मैंने कभी ट्राइ नहीं किया तो चलिए अब शुरू करते हैं त्यारिया तो हम भड्डू की तली में राक का लेप लगा रहे हैं ताकि जब हम इसे चूले पर प्रियोग करेंगे तो बाद में इसे साफ करना अतियंत आसान होगा हम राक के स्थान पर मिट्टी का भी प्रियोग कर सकते हैं यह सवा किलो पहाड़ी मकरे का मांस है 800 ग्राम प्यास की फाकियों में से लगबग 600 ग्राम इसमें डाल देते हैं बाकी प्यास को एक तरफ रख लेते हैं इसमें दो टुकड़ा डाल चीनी दो बड़ी इलाईची साथ से आठ साबुत लाल मिर्जों को तोड़कर समलित करते हैं एक टेबल स्पून जीरा समलित करते हैं आठ से दस, काली मिर्ज और चार से छा लॉंग डालते हैं एक टी स्पून के लगबग हल्दी समलित करते हैं एक टेबल स्पून कश्मीरी मिर्ज डालते हैं दो टेबल स्पून पिसी धनिया डेर्ड टेबल स्पून गरम मसाला एक टेबल स्पून पिसा जीरा इसमें समलित करते हैं इसमें दो से तीन तेज़ पत्ता डालते हैं स्वाद अनुसार नमक डालते हैं अब इसमें साट से सतर मिली लीटर सरसों का तेल समलित करते हैं सब को मिला देते हैं अब भड्डू की तली में थोड़ा तेल डालते हैं इसमें बची हुई प्यास डालते हैं थोड़ा सा नमक समलित करते हैं अब मसालों यक बकरे का मांस भड्डू में भर देते हैं इरालिया लोटे बनुआ तूकी इदिबेलो मारे बना साभा इरालिया लोक गोलोका बला लोकारा ती गाबारूलो तीन से चार हरी मिर्चें डालते हैं अब भड्डू को चूले पर रखकर आग जला देते हैं भड्डू में धककं के स्थान पर हमने एक लोटा रख दिया है पहले आज तीब्र रखते हैं ताकि प्याज नमक के संपर्क के परिणाम स्वरूप अपना रस छोड़ दे लोटे को पानी से भर देते हैं जब मटन पकेगा तो यही पानी गर्म हो जाएगा और हम इसका प्रियोग तरी हितू करेंगे 6-7 मिनट पकाने के उपरांथ लोटा हटा कर कर्ची चलाते हैं कर दो तो कर दो अब इसमें दो टेबल स्पून अद्रक लहसुन का ताजा पिसा मिश्टन समलित कर दें पुनह मिला देते हैं जैसा कि मैंने इस प्रस्तुति के आरम में कहा था कि मैं दलीब जी के होमस्टे का एक ग्लिम्स दिखाऊंगा रस्टिक रूट्स नाम का यह होमस्टे कुलू डिस्टिक्ट के नगर गाउं में पिरसिद नगर कैसल के एक दम समीब है यहां से आपको बर्प से घरे पहाड दिखते हैं और बहते पानी की आवाज हर वक्त सुनाई देती है दलीब जी एक बहुत ही अच्छे होस्ट हैं यदि आप इस होमस्टे और दलीब जी की होस्पिटैलिटी का आनंद लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें आईए देखते हैं हमारा मटन कहां तक पहुचा अब इसे ढख कर पंदा मिनट पकाते हैं लकडिया कम करके आँच धीमी कर लेते हैं अब हमें समय समय पर ढखकन हटा कर कर्ची चलानी हैं ऐसा हमें कम से कम चार से पांच बार करना है जब मसाला तली पर लगने लगे तो लोटे के गर्म पानी में से थोड़ा सा पानी डाल कर कर्ची चला दें और पुना लोटे को पूरा भर दें इसे भूनने में हमें लगभग 30 मिनट लगते हैं जब प्याज एक दम गल जाए और मसाली का रंग गहरा दिखने लगे तो इसे खुले ढकन के साथ 5-7 मिनट और भूने ताकि मसालों से तेल प्रधक हो जाए तदो परांथ मांस का परिक्षड करें हमारा मतन चम्मस से कट रहा है और लगभग 75 प्रतिशत तक पख चुका है अब इसमें लोटे का सारा पानी डाल देते हैं एक बार कर्ची चलाते हैं और पुना ढखकर इसे 30-35 मिनट धीमी आज पर पकाते हैं हमारा हिमाचली भड्डू मटन पक कर तयार है चलिए व्यंजन को पूरा करने के लिए थोड़ी हरी धन्या की पत्यां काट लेते हैं इसे मटन में सम्मलित करते हैं आपसे आगरह है कि एक बार हिमाचली भड्डू मटन इस विदी से बना कर अपना अनुवव हमसे साजा करें चलिए इसे गर्म गर्म परोस्ते हैं इसका आनंद आप अपनी पसंद की रोटियों से उठाएं जरी बलू ए बली की बेलो मारे बलू साबा इरालिया दिमी बलू का यादेने ऐसला लो दिमी बलू का यादेना ऐसला लो तुना बलू टेकस की बेलो मारे बलू साबा इरालिया यदि आपको है प्रस्तुती पसंद आई हो तो किर्पया इसे अपनों के समख्ष साजा करें धन्यवाद